नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबको manmohi vlogs में। मैं manoj kumar mukhiya। दोस्तों आज इस वीडियो में आप सबको बताएंगे कि crotia का Work Permit कितना दिन में दे रहा है और वीज़ा आने में कितना टाइम लग रहा है, उसी टॉपिक पे बात करने वाला हूं। तो उससे पहले अगर इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। तो दोस्तों आज मैं बहुत ही दिन के बाद वीडियो डाल रहा हूँ, लगभग चार दिन हो गया। इसका एक कारण है, आप सबको पहले भी बताया है कि यहाँ काम करना पड़ता है और काम में जाके आने के बाद खाना बना के सोना, फिर सुबह चार बजे उठ के जाना बहुत ही मुश्किल होता है। और उसमें क्या है अभी यहाँ crotia में कि कल बहुत ही ज़्यादा बारिश हुआ, हालांकि छुट्टी था संडे, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, रूम में हम लोग आराम से थे। बट आज जब काम पे हम लोग सुबह निकले तो बहुत ज़्यादा लगा और अभी भी ठंड लग रहा है और हाथ कनकना रहा है पूरा एकदम, तो इसीलिए वीडियो रेगुलर नहीं आ पाता है। तो आप सबको बता दें कि crotia का Work Permit अभी पुलिस स्टेशन से फोर्टी फाइव डेज से सिक्सटीन डेज में दे रहा है। और Work Permit आने के बाद वीएफएक्स करने के बाद अभी बहुत सारे दोस्तों का वीज़ा तीन मंथ में आ रहा है तो किसी का चार मंथ में आ रहा है। हालांकि प्रोसेसिंग टाइम सिक्सटीन डेज से नाइनटीन डेज है, बट किसी किसी का कोई कारणवश लेट हो जा रहा है जिसके वजह से चार मंथ में आ रहा है। आप सबको प्रमाण के तहत आप सबको दिखाने वाला हूं कि मेरे गांव के ही बड़े भैया, मैंने ही उनका अप्लाई करवाया था और उनका वीएफएक्स नेपाल के काठमांडू से हुआ था जुलाई बारह तारीख के। और आप सब देख सकते हैं स्क्रीन पे अक्टूबर दो तारीख का उनका वीज़ा फाइनली आ चुका है। तो सबसे पहले उनका बहुत बहुत बधाई है, कंग्रेचुलेसन है। आइए आपका welcome है crotia में। और आप सब इससे म-, समझ सकते हैं कि किसी किसी का चार मंथ पे भी वीज़ा आ रहा है, बट वीज़ा आ रहा है crotia का नाइन्टी परसेंट वीज़ा है। और जो अभागा है जिनके नसीब में नहीं है यूरोप कंट्री में आने का, उनका रिजेक्ट होता है और एक परसेंट लोगों का रिजेक्ट होता है, बट नाइन्टी परसेंट लोगों का वीज़ा अभी crotia का लग रहा है। तो दोस्त फाइनली उनका टिकट भी ओके हो चुका है। इक्कीस तारीख का नेपाल से उनका फ़्लाइट है इक्कीस तारीख का, और बाईस तारीख का लगभग यहाँ crotia में पुग जाएंगे। और उनका काम यहाँ पे कंस्ट्रक्शन साइड में ही है। मेसन का बहुत ही अच्छे कारीगर हैं, बट पढ़े लिखे बहुत कम है, यानी कि बुझिए ये छाप है। बट उनका मैंने अप्लाई करवाया था, उनके पास सिप है, आने के बाद कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और अच्छा खासा पैसा है मेसन में, जिनके पास सिप है अच्छा खासा पैसा है, यहाँ पे अच्छा खासा कमा सकते हैं और लाइफ स्टाइल जी सकते हैं। तो दोस्त फाइनली इस वीडियो से आप सबको जानकारी हो गया होगा कि crotia का अभी Work Permit कितना दिन में दे रहा है और वीज़ा आने में कितना टाइम लग रहा है। तो दोस्त ये वीडियो आप सबको कैसा लगा लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.